हेलो एवरीवन, मेरा नाम डॉक्टर Swapnil है और Elite Ideas by Swapnil में आप सबका स्वागत है। पिछले कुछ सालों में हम लोगों ने देखा है कि ऑस्ट्रेलिया, यूके और यूएसए में तो हमने बहुत सारे केस सुने ही थे कि स्टूडेंट के ऊपर जो है वायलेंस होता है, उनको racism के नाम पे उनको बहुत हैरेसमेंट भी होता है कई कई लोगों को। पिछले दो साल के अंदर हमने कनाडा के अंदर भी ये सारी चीजें देखी है। कुछ पब्लिक ग्रुप से मैं भी पढ़ता हूँ कि Germany के अंदर भी लोगों को थोड़ा थोड़ा racism फेस करना पड़ा है। आज हम यही सारी बात करेंगे कि ये racism एक्चुअली किस फॉर्म में होता है, क्या एक्चुअली में racism होता है, क्या ये आपके साथ भी हो सकता है, अगर हो सकता है तो क्या करना है, क्या नहीं करना है। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि ऐसी इन्फॉर्मेशन आपको कहीं नहीं मिली। सबसे पहला सवाल ये था कि क्या Germany के अंदर racism होता है, तो उसका सिंपल आंसर है यस। क्या सबके साथ होता है? तो उसका आंसर है नो। बात यह है कि ये racism एक्चुअली होता क्यों है, ये कैसे होता है और क्या होता है उसके अंदर, उसको समझने के लिए मैंने अपने आप को एक जर्मन के रूप में इमेजिन करना सोचा कि मैं एक जर्मन हूँ, मैं क्यों racism करूंगा। उसके बारे में हम लोग बात करेंगे, थोड़ी पॉलिटिकल पॉइंट से बात करेंगे, थोड़ी बैक स्टोरी से शुरू करते हैं। Germany के अंदर जब वर्ल्ड वॉर टू हुआ था, उसमें जो पूरा Germany डिस्ट्रॉय हुआ था, उसके बाद जब नई पार्टी और नई गवर्नमेंट के साथ सिक्योरिटी बनी, तब उन्होंने एक कसम खाई, एक फैसला लिया कि आज के बाद Germany कभी भी वॉर नहीं करेगा, वॉर कहीं होने नहीं देगा। अगर कहीं वॉर हुई, जिन लोगों को वॉर के अंदर जो पीड़ित लोग होते हैं, वॉर के अंदर जिनका घर खराब हुआ है, जिसको नुकसान हुआ है, वो लोगों को हमेशा सहारा देंगे और वो हमेशा उन लोगों की मदद करेंगे। ये उनके बायलॉज में पहले से लिख दिया गया, उन्होंने फैसला किया कि वो हमेशा ये करेंगे। अभी इसकी शुरुआत अर्ली 2010 में हुई, जब सीरिया के अंदर सिविल वॉर हुआ। इसके बाद सीरिया में काफी सारे फैमिलीज और घर और सब कुछ डिस्ट्रॉय हुआ, काफी सारे इमिग्रेंट्स अपना घर छोड़ के निकल पड़े थे। ऐसी सिचुएशन में Germany ने अपने डोर खुले किए सबके लिए कि आप लोग यहाँ पे आओ, यहाँ पे बसो, हम आपको हेल्प करेंगे, हम आपको नया घर देंगे और हम आपको पूरी तरह से सेटल करेंगे। इसकी वजह से अर्ली 2010 से लेके अब तक लगभग लाखों की संख्या में सीरिया से Germany सेटल हुए। उसके बाद जब ये यूक्रेन रशिया का भी जो वॉर शुरू हुआ पिछले दो साल पहले, उस टाइम पे भी यूक्रेन के लोगों के लिए Germany ने अपने दरवाजे खोल दिए। काफी सारे लाखों की संख्या में यूक्रेनियंस भी इस तरह से Germany में आए। आप लोगों ने शायद रिसेंट शाहरुख खान की डंकी मूवी जरूर देखी होगी। आपने नहीं देखी है तो उसमें मूवी का कंसेप्ट भी यही है कि कैसे लोग इमिग्रेंट्स के रूट से जाते हैं, कैसे इलीगल रूट से लोग अंदर घुसते हैं और फिर कैसे काम करते हैं। उसके अंदर यूके का दिखाया गया है कि यूके के अंदर भी जो अगर आप असाइलम लेते हैं वहां पे भी आपको रख लेते हैं, पर वहां पे आपको काम करना पड़ता है सर्वाइव करने के लिए। Germany के अंदर क्या है कि जर्मन गवर्नमेंट ज्यादा लीनियंट है। उनका क्या है कि यहाँ पे जब कोई इमिग्रेंट्स ऐसे इलीगल रूट से आते हैं या तो फिर असाइलम लेते हैं, उन लोगों को गवर्नमेंट सामने से घर देती है, सामने से पैसे देती है हर महीने, जब तक कि उनको उनकी क्लासेस में लैंग्वेज सिखाती है, उन्हें उनको सारी ट्रेनिंग देती है यहाँ के वर्क प्लेस में या तो फिर वर्क कल्चर में सेटल होने के लिए पूरा मौका देती है। हर इमिग्रेंट के पीछे लाखों रुपए जर्मन गवर्नमेंट खर्च करती है ताकि वो इंटीग्रेट हो पाए। ये कंसेप्ट है तो अच्छा, लोगों के भले के लिए ये चीज तो उन्होंने बहुत ही अच्छी की। काफी सारे लोग जैसे कि india हो, pakistan हो या तो फिर अफ्रीका हो, काफी सारे कंट्री के लोग जो वॉर कंट्री इतनी भी नहीं है और जिसका इतना भी तकलीफ नहीं है, इससे काफी सारे लोगों ने ये रूल का बहुत बड़ा फायदा उठाया है। पिछले दस सालों में बहुत सारे इलीगल इमिग्रेंट्स यहाँ पे आके असाइलम में रहने लग गए। काफी सारे लोग तो जैसे मेहनत करके इंटीग्रेट होते हैं, ये अच्छी बात है, पर काफी सारे चंक ऑफ द पीपल ऐसे हैं गवर्नमेंट के पैसे सिर्फ लेके बैठे रहते हैं, बिल्कुल कुछ करते नहीं है, बैठे रहते हैं, कोई काम भी नहीं करते, टैक्स पे भी नहीं करते, तो गवर्नमेंट को हेल्प नहीं होती, सिर्फ नुकसान होता है। अभी बात आती है कि ये जो सारी बात मैं क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि ये जो लोगों को पैसे मिलते हैं वो पैसे आते कहाँ से हैं? यहाँ के लोग टैक्स का पैसा भरते हैं वहां से आते हैं, और गवर्नमेंट पैसे कहाँ से लाएगी? यहाँ के जो नॉर्मल लोग हैं या तो फिर दूसरे लोग हैं जो, जो भी मतलब काम करते हैं उनका टैक्स कटता है। ये टैक्स के मनी में से बड़ा चंक ऑफ मनी इमिग्रेंट लोगों के लिए जाता है। बहुत सालों तक तो लोगों ने कुछ नहीं कहा, सब कुछ चलता रहा। जब ये यूक्रेन वॉर हुई, यूक्रेन रशिया वॉर, उसके बाद वर्ल्ड में ओवरऑल रिसेशन आने लग गया, सब जगह पे इन्फ्लेशन शुरू हो गया, चीजों के दाम बढ़ने लग गए, सब जगह पे सब चीजें महंगी हो गई। जर्मन गवर्नमेंट ने भी काफी जगह पे फिर बजट कट लगाना पड़ा, काफी सारी चीजों के दाम भी बढ़ गए। उसकी वजह से क्या हुआ कि जो लोग यहाँ से सालों से रह रहे हैं, वो जो कंडीशन में और वो जो लाइफ से अटैच्ड है, वो जो लाइफ कंडीशन में जी रहे थे, वो कंडीशन से उनकी कंडीशन वो थोड़ी खराब हुई। उसकी वजह से वो लोगों का डेफिनेटली गवर्नमेंट पे गुस्सा होता है, ये हमारी परिस्थिति क्यों खराब हुई है, हम लोग इतना सारा टैक्स पे कर रहे हैं, वो पैसे ये रिसेशन कंट्रोल या तो फिर इन्फ्लेशन कंट्रोल में क्यों नहीं लगता। बात यही पे आती थी कि काफी सारे जो उसमें से बड़ा चंक ऑफ मनी ऐसे इमिग्रेंट्स को जाता था जो कुछ करते नहीं है, वो कम्युनिटी में कुछ हेल्प भी नहीं करते, फाइनेंशियली भी कुछ इंप्रूवमेंट नहीं लाते। उसकी वजह से Germany के अंदर भी धीरे धीरे ये जैसे जैसे बातें बाहर आने लगी, उसके बाद लोगों को डेफिनेट है कि इसके विरोध बोलना शुरू हुआ। अगर मैं भी उनकी जगह होता तो मैं भी जरूर ये कहता, क्योंकि जब हम india में होते हैं, india में भी जब मैं टैक्स पेयर था तब मैं भी हमेशा क्वेश्चन पूछता था कि अपनी गवर्नमेंट ज्यादा से ज्यादा सिर्फ गरीबों की मदद करती है, हमारा सारा टैक्स मनी गरीबों को जाता है, हमारे लिए क्या कर रही है government? That's a simple question. यहाँ के लोग भी गवर्नमेंट से पूछते हैं, गवर्नमेंट भी इसका कोई सॉल्यूशन लाती नहीं है, उसका कोई जवाब नहीं है, क्योंकि ये गवर्नमेंट का उनका लॉज है और बाई लॉज में ये लिखा हुआ है कि ये लोग को ये रूल्स फॉलो करने पड़ते हैं। भले फिर वो किसी भी नॉन वॉर कंट्री से भी आए हो पर असाइलम लिया है, उनको फिर वो गवर्नमेंट को ये रूल्स फॉलो करने पड़ते हैं। उसकी वजह से क्या होता है कि लोगों को ये ऐसे फॉरेनर्स के विरुद्ध थोड़ा उनको गुस्सा शुरू हुआ। नॉर्मली सब लोगों की मैं ये बात नहीं कर रहा हूँ, पर दस से बीस परसेंट जो लोग होते हैं, आप हंड्रेड परसेंट लोगों को तो कंट्रोल नहीं कर सकते, दस से बीस परसेंट जो लोग हैं उनको इसके विरुद्ध उनका गुस्सा शुरू हुआ। जैसे ही कोई इमिग्रेंट्स को देखते हैं तो वो सिर्फ मुंह फेर लेते हैं या तो फिर कुछ बोलते नहीं है। यहाँ पे अब तक मुझे लगता नहीं कि आगे भी कभी भी ऐसे वायोलेंट केस कुछ हुआ हो, किसी को मतलब फिजिकल इंजरी पहुंचाई है या तो फिर किसी प्रॉपर्टी को डैमेज किया हो, या ऐसा कोई केसेस इतनी इतनी खराब परिस्थिति नहीं हुई है अब तक। जैसे जिन लोगों को ऐसे नहीं पसंद है कि ये फॉरेनर्स यहाँ पे हैं तो वो लोग बात नहीं करते, वो लोग मुंह फिर लेते हैं, तो वो ठीक है। ऐसे वायलेंस जो है वो अभी तक यहाँ पे नहीं हुआ है Germany के अंदर। एक बात ये भी जाननी जरूरी है, जैसे ही उन लोगों को पता चलता है, क्योंकि वो लोग कोई भी फॉरेनर को देखते हैं तो उनको मालूम नहीं होता कि अगर आप लीगल रूट से आए हो या तो फिर इलीगल रूट से आया हो, उनके लिए तो आप फॉरेनर टू फॉरेनर हो। जैसे ही उनको पता चलता है कि आप लीगल रूट से यहाँ पे आए हो, जैसे ही वो आपको पहचानते हैं कि भाई ये तो जर्मन लैंग्वेज बोल रहा है, ये वर्क कर रहा है, ये पढ़ाई कर रहा है या whatever something like that, जो इंटीग्रेशन प्रोसेस कर रहा है या तो फिर उनके कल्चर को एक्सेप्ट कर रहा है। जर्मन लोग बहुत ज़्यादा फ्रेंडली है और बहुत ही ओपन आर्म से अपनों को एक्सेप्ट करते हैं। मेरी क्लिनिक के अंदर भी 25 जितने का स्टाफ है, मैं अकेला फॉरेनर हूँ, बाकी सारे जर्मन है। मेरे साथ सब लोग बहुत ही अच्छी तरह से रहते हैं, हम सभी जगह घूमने भी जाते हैं, सब फेस्टिवल भी साथ में मनाते हैं, वो लोग इंडियन फेस्टिवल भी मनाते हैं मेरे साथ। एकदम हारमोनी से ये लोग रहते हैं। उनको सिर्फ यही चाहिए कि आप यहाँ पे आओ, अगर आप आओ तो कोई प्रॉब्लम नहीं, पर यहाँ पे आके उनके कल्चर का रिस्पेक्ट करो, उनकी लैंग्वेज बोलो, उनकी कल्चर को फॉलो करो, उनके साथ अच्छी तरह से रहो, काम करो, सोशल कंट्रीब्यूशन जो अपने टैक्स पे करते हैं वो आपका करते रहो, ठीक है। तो इसको इंटीग्रेशन बोलते हैं। अगर आप इंटीग्रेशन प्रोसेस में हो, कोई आपके ऊपर racism नहीं करेगा, कोई आपको कुछ नहीं बोलेगा। ये चीज इस वजह से आई है और इस वजह से हो रही है। मेरा आपसे ये सवाल है, अगर आप ये चीज को racism मानते हो तो क्या आप ये चीज गारंटी के साथ बोल सकते हो कि अपनी कंट्री जैसे कि india pakistan के अंदर भी आपके साथ कभी racism नहीं हुआ है? ये सवाल आप अपने आप को पूछिए। मैं आपको एक सिंपल एग्जांपल देता हूँ। मैं गुजरात से बिलोंग करता हूँ, मैं गुज्जू हूँ। मैं जब एक बार कोची घूमने गया था साउथ india में, केरला में, मैं जैसे ही एयरपोर्ट से बाहर उतरा, बाहर एक टैक्सी खड़ी थी। ऐसा कोई मेरा इंटेंशन नहीं था, बट ऐसा नॉर्मली ऐसे हिंदी में बोल दिया कि भैया क्या आप यहाँ पे चलोगे? वो जो टैक्सी ड्राइवर उसने मुझे टेढ़ी नजर से देखा और फिर मुंह फेर लिया। क्या ये चीज को मैं racism समझ के आगे चलूँ या तो फिर ऐसा समझूं कि ये अपनी लैंग्वेज के लिए उनको रिस्पेक्ट है, उसकी वजह से उन्होंने ये किया। ये सेम चीज आपको Germany के अंदर भी देखने को मिलेगी कि आप कोई भी जर्मन लोगों के साथ बात करोगे, उनकी स्टोर्स में जाओगे तो कुछ भी करोगे, अगर आपको लैंग्वेज आती हो और फिर भी आप इंग्लिश इंग्लिश तो चलो फिर भी लोग बोल लेते हैं, पर अपने मदर टंग में बोलना शुरू किया या तो फिर कई बार इंग्लिश भी वो लोगों को पसंद नहीं होता, क्योंकि ये लोग बहुत प्राउड लोग हैं अपने कल्चर को लेके, अपने लैंग्वेज को लेके। उसकी वजह से जो काफी लोगों को पसंद नहीं आता कि आप इंग्लिश में ही बात करोगे। मैंने जैसे कहा कि अगर आप जर्मन में जैसे बात करोगे, ये लोग आपको ओपन आर्म से एक्सेप्ट करेंगे। ऐसा कोई racism मैंने तो अभी तक फेस नहीं किया है कि कोई वर्बल racism भी करे अपने साथ। हर एक बंदे को तो ये दुनिया में कोई समझा नहीं सकता। अपने देश के अंदर, मैं india में रहता हूँ, मुझे पता है कि india के अंदर इंटरनल racism कितना होता है। अपने यहाँ तो कास्ट सिस्टम भी होती है, आप ऊंची कास्ट से हो, नीची कास्ट से हो, ये वो वो सारी काफी सारी चीजें जो है उसको भी हम लोग racism ही मान सकते हैं। और एक बंदे ने अपनी जिंदगी में कहीं ना कहीं तो racism इस, इस तरह का फेस किया ही है। पर जब यहाँ पे आके जब गोरे लोग करते हैं, हम लोग बहुत ज्यादा ऑफेंड हो जाते हैं, उसको बहुत ज्यादा सीरियसली लेके एक एजेंडा बना देते हैं। मैंने जैसे पॉइंट बोला कि अगर आप उनकी साइड से सोचो, उनका गुस्सा जो है वो भी जायज है, वो लोग भी समझदार है कि जैसे ही उनको पता चलेगा कि आप अच्छे लोग हैं, आप ये हो, इंटीग्रेशन प्रोसेस में हो, तो वो लोग आपको एक्सेप्ट करेंगे और आपके साथ कभी भी racism नहीं होगा। बहुत ज्यादा सोचने की जरूरत नहीं है, बहुत ज्यादा टेंशन करने की जरूरत नहीं है। ऐसी कोई चीज नहीं है यहाँ पे कि जो आपको डैमेज करे। आई होप आपके क्वेश्चन का आंसर मिल गया हो। अगर आपको ये कंटेंट पसंद आया हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। Till then have a nice day.